Hello everyone, welcome back to my cooking channel. तो आज मैं बनाऊंगी अंकुरित मूंग और अंकुरित उड़द से दाल हांडी, मतलब एक स्पेशल दाल जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले तो यहाँ खड़ी मूंग की दाल और खड़ी उड़द की दाल को अंकुरित कर लेना है, यानी एक दिन पहले आप इसको भिगो के रख दीजिए और जब ये फूल जाए किसी पॉलीथीन या कपड़े में बांध के रख दीजिए, जिससे कि एक दिन में ये अंकुरित हो जाती है। तो इस प्रोसेस को दो दिन करना पड़ता है, जिससे अगर आपको टेस्टी खाना है तो ये तो ज़रूर करना पड़ेगा। तो यहाँ मैं लेती हूँ एक मिट्टी का बर्तन या हांडी, इसमें तेल डाल के गर्म कर देंगे। तो यहाँ मैंने सरसों का तेल डाल के गर्म किया लगभग दो बड़े चम्मच, और जैसे ही गर्म हो जाएगा तो यहाँ कुछ खड़े मसाले ऐड कर देंगे, जैसे लौंग, काली मिर्च, जीरा, थोड़ा सा दालचीनी का टुकड़ा, तेज पत्ता, खड़ी लाल मिर्च। और जैसे ये हल्की सी पक जाएगी तो यहीं हम लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट ऐड कर देंगे लगभग एक से डेढ़ चम्मच तक। इसको भी हल्का सा पकाएंगे और यहीं अब ऐड कर देते हैं दो बारीक कटी हुई प्याज। प्याज को हल्का ब्राउन होने तक पकने देंगे। तो ये जो मिट्टी का बर्तन है वो बहुत जल्दी गर्म हो जाता है, इसलिए इसको कंटिन्यू प्याज को चलाते जाइए, जिससे कि इस बर्तन में प्याज लगे नहीं। अगर आपके पास मिट्टी का बर्तन नहीं है तो आप इसे प्रेशर कुकर में भी बना सकते हैं। और जैसे ही प्याज का कलर इस तरह से हो जाएगा तो यहीं बारीक कटे हुए दो टमाटर ऐड कर देंगे और कुछ मसाले ऐड कर देते हैं। तो यहाँ ऐड करेंगे धनिया पाउडर, साथ ही चुटकी भर हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, सब्जी मसाला ऐड करेंगे और बस इसको पका लेंगे। तो इस तरह से जैसे ही ये सारे मसाले अच्छे से पक जाते हैं तो इसको इसी तरह से चलाते जाएंगे। और अब यही हम ये दाल ऐड कर देते हैं, मूंग की दाल और उड़द की दाल। बस इसको भी मिक्स करते हैं इस तरह से सारे मसालों के साथ। ये देखिए ये मिक्स हो गया है। ये फूली हुई दाल है, अंकुरित है, तो बहुत जल्दी पक जाती है, पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। यही लगभग दो बड़े गिलास यहाँ पानी ऐड कर देंगे। बस इसको अच्छे से चला देते हैं और अब यहाँ स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे और इसको ढक के लगभग 20 से 25 मिनट तक धीमी धीमी आंच में पकने देंगे। बीच बीच में आप इसे चला के देखते जाइए, जिससे कि ये जो दाल है वो लगे नहीं बर्तन में। अगर आपको पानी कम लग रहा है तो आप बीच में गर्म पानी ऐड कर सकते हैं, यानी ठंडा पानी बिल्कुल भी मत ऐड करिएगा, गर्म पानी ही ऐड करिएगा। और अब मैं पूरे 25 मिनट बाद अब दाल चेक कर रही हूँ और ये देखिए दाल जो है वो अच्छे से पक गई है। अगर आपको लगता है कि फिंदी नहीं है तो आप थोड़ा सा मथानी से या इस तरह से इसको हल्का सा मथ दीजिए।
ये देखिए, इसको इस तरह से मथ देंगे ना तो दाल बिल्कुल फिंदी फिंदी से दिखने लगेगी, क्योंकि पक तो बहुत जल्दी जाती है, बस थोड़ा सा वो मिल नहीं पाती है। तो इस तरह से आप प्रोसेस कर देंगे ना तो बिल्कुल परफेक्ट दाल बन के रेडी हो जाएगी। ये देखिए पक गई है और बहुत ही ज़्यादा अच्छी दिख रही है। बस इसमें चलिए तड़का लगा लेते हैं। तो यहाँ मैंने एक तड़का पैन में लगभग दो बड़े चम्मच देसी घी लिया है। वैसे आप तड़का तेल का भी लगा सकते हैं, बटर का भी लगा सकते हैं। यहाँ मैंने तड़का लगाने के लिए देसी घी लिया है। जैसे ही थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो यहीं हींग ऐड कर देंगे, जीरा ऐड कर देंगे और इस तरह से बड़े बड़े कटे हुए लहसुन, अदरक और हरी मिर्च ऐड कर देंगे और इसको हल्का सा पकने देंगे। तो जैसे ही सारी चीज़ें पक जाएँगी तो दाल का कलर अट्रैक्टिव दिखाने के लिए यहाँ मैं ऐड कर देती हूँ काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और बस इसको हल्का सा पका के और बस तड़का लगा देते हैं। लास्ट में बारीक कटी हुई हरी धनिया ऐड करेंगे और ये हमारी मूंग और उड़द की दाल हांडी बनके रेडी हो गई है। यहाँ हम बटर थोड़ा सा ऐड कर देते हैं और ये देखिए देखने में कितनी ज़्यादा टेस्टी लग रही है। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप लोगों को भी बहुत पसंद आएगी। मुझे तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगी है। इसका जो टेस्ट है बहुत ही ज़बरदस्त है, तो आप लोगों को भी सबको बहुत पसंद आने वाली है। फिर मिलते हैं इसी तरह एक नए वीडियो के साथ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करिए। अगर पसंद आता हो तो एक लाइक भी कर दीजिएगा। Thank you for watching friends video.